गर्मा गर्म क्रिस्पी डोसा खाना किसे पसंद नहीं होता, है ना दोस्तों? हर किसी को डोसा पसंद आता है। आज मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे सभी के डोसे खूब अच्छी तरह से सिकेंगे भी और निकलेंगे भी। नमस्कार दोस्तों, मैं Archana Sinha और स्वागत है आपका Kitchen Mein. तो बनाना शुरू करते हैं। डोसा बनाने के लिए मैंने चावल और उड़द की दाल को अच्छी तरह से वॉश करके पाँच से छः घंटे के लिए फूलने के लिए रख दिया था। आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। डोसा में चावल और दाल दोनों का रेशियो देखना होता है। आप किसी बर्तन से माप कर सकते हैं, या तो आप कटोरी से माप कर लीजिए या फिर किसी कप से माप कर लीजिए। रेशियो ये होना चाहिए कि अगर आप चावल ले रहे हैं चार कप या फिर चार कटोरी, तो दाल की मात्रा होनी चाहिए तीन भाग, यानी कि तीन कटोरी या फिर तीन कप। अब दाल और चावल को हम पानी से अलग कर लेंगे और इसे एक मिक्सी जार में डाल करके इन दोनों का एक फाइन पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी मात्रा में पानी डालते हुए हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। आप चाहें तो अलग अलग भी पीस सकते हैं दाल चावल, लेकिन मैं इसे साथ में पीसना प्रेफर करती हूँ। ये देखिए, खूब अच्छा पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। पेस्ट हमारा सही तैयार हुआ है या नहीं, इसे आप उंगलियों पर इस तरह से लेकर के चेक कर सकते हैं। अगर ये बिल्कुल बारीक है और चिकना है तो हमारा पेस्ट अच्छी तरह से तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे दाल और चावल को पीसकर पेस्ट इसका तैयार कर लेंगे। अब एक बड़े बर्तन में ही हम पेस्ट को रखते जाएंगे। किसी बड़े बर्तन में ही ज़रूर रखें, क्योंकि हम इसे जब फर्मेंट होने के लिए रखेंगे तो ये डबल हो जाएगा, इसलिए बड़े बर्तन में रखना ज़रूरी है। बैटर को फर्मेंट होने में आठ से दस घंटे लग जाते हैं, तभी इसका अच्छा खमीर निकलता है। सर्दियों में ये थोड़ा ज़्यादा समय लेता है। मैंने इस पिठी को होल नाइट के लिए रख दिया था और ये देखिए कितना सुंदर खमीर इसका निकल आया है। तो सुबह सुबह डोसे की तैयारी कर ली जाए। इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चारों तरफ से इसे घुमाते हुए खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम ऐड कर लेंगे नमक। नमक थोड़ी मात्रा में ही डालें, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालें। मैं यहाँ एक चम्मच से भी कम इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। इसे एक बार फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। और अब हम डोसा के साथ Sambar भी तो ज़रूरी होगा, तो उसकी तैयारी कर लेते हैं। आज मैं Sambar Masoor dal में बनाने जा रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, यकीन मानिए Masoor dal में बना हुआ Sambar बहुत ही टेस्टी होता है। वैसे Sambar की मेरी एक और रेसिपी है जिसका लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। एक बॉयल आने के बाद इसमें जो झाग निकल आया है उसे हम निकाल देंगे। ऐसा करना अच्छा होता है। ये झाग निकालने के बाद अब हम इसमें सब्जियां और मसाले ऐड करेंगे।
Sambar में सब्जियां आप अपनी पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। सब्जियों में मैं यहाँ थोड़े से कटे हुए टमाटर और थोड़ी सी तोरई ऐड कर रही हूँ। तोरई को मैंने छील लिया था और उसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। अब इसमें हम थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे। ये साबुत हरी मिर्च है जिसे बीच से हमने चीरा लगाया हुआ है। इससे Sambar में टेस्ट अच्छा आता है। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से कटे हुए प्याज। प्याज Sambar में डालना ज़रूरी होता है, इससे Sambar का टेस्ट निखर के आता है। लेकिन अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। तो दो से तीन medium size के प्याज को बारीक छल्लों में हम इसे काट करके और इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले, जिसमें लाल मिर्च का पाउडर यहाँ मैं हाफ चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लेना। थोड़ी सी हल्दी पाउडर हाफ चम्मच के ही करीब। और अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। यहाँ वैसे डेढ़ चम्मच के करीब नमक इसमें आ जाएगा। अब यहाँ कुकर के लिड को हम बंद कर देंगे और धीमी आंच पर ही इसे पकने के लिए रख देंगे। दो सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब भाजी की तैयारी कर ली जाए। डोसा बन रहा है तो उसमें भाजी तो लगेगी ही। भाजी के लिए गैस पर हम एक पैन या कढ़ाई को रखेंगे और इसमें दो चम्मच सरसों का तेल ऐड कर देंगे। इसे गर्म होने देंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच राई के दाने। इसे हल्का सा चटकने देंगे और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे करी पत्ता। आठ से दस करी पत्ते हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए अदरक, जो एक इंच का टुकड़ा अदरक था उसे हमने बारीक चॉप कर लिया था, और दो से तीन हरी मिर्च। इसमें अब हम डालेंगे थोड़े से कटे हुए प्याज जिसे हमने बारीक कट कर लिया है, और थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर। इन सबको हम अब अच्छी तरह से मिक्स करते हुए सौते करेंगे। एक से दो मिनट इसे हल्का सा हम फ्राई करेंगे। और इसमें अब हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। इसमें वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ चम्मच ही हल्दी पाउडर, थोड़ी सी एक से दो पिंच काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। और अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भून लेंगे। एक से दो मिनट इसे हम भून लेंगे। और यहाँ पे इसमें हम ऐड करेंगे उबले हुए आलू। ये चार बड़े साइज़ के उबले हुए आलू हैं जिन्हें मैंने ऐसे ही रफली तोड़ लिया है। और अब इसे हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक।
आप चाहें तो इस भाजी में अपनी पसंद की और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो शिमला मिर्च, गाजर, मटर इसमें मिक्स कर सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर है। और अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। यहाँ मैं इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर लीजिए। और इसे अब तीन से चार मिनट के लिए हम और फ्राई कर लेंगे। और अब इसे तीन चार मिनट के लिए हम तेज़ आंच पर और भून लेंगे। लीजिए, हमारी भाजी तैयार हो गई है। और अब Sambar की बारी, उसे हम चेक कर लेते हैं। दोस्तों, अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो हमारा Sambar तैयार हो चुका है और इसमें अब हम ऊपर से एक मुट्ठी करी पत्ता डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच भुना हुआ धनिया का पाउडर। इसे हमने हल्का सा रोस्ट कर लिया था। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें अब हम डालेंगे इमली का पल्प। ये इमली को मैंने फूलने के लिए रख दिया था और उसका पेस्ट निकाल करके इसमें ऐड कर दिया। ये 25 ग्राम के करीब इमली को मैंने फुलाया था। इन सबको अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लीजिए, हमारा Sambar बन करके तैयार हो गया है। तो हमारा Sambar भी तैयार हो गया है और हमारी भाजी भी तैयार। तो अब डोसा बना लिया जाए। यहाँ डोसा बनाने के लिए मैं डोसा तवा का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें तो डोसा आसानी से बन जाता है दोस्तों, लेकिन बहुत लोगों के पास ये डोसा तवा नहीं होता तो सिंपल तवा पे बनाने में उन्हें बहुत सारी परेशानियाँ आती हैं। लेकिन आज मैं आपको जो ट्रिक बताने जा रही हूँ उससे आपका डोसा खूब आसानी से सिंपल तवे पर भी निकल आएगा। तो सबसे पहले आप तवे को थोड़ा सा ग्रीज कर लीजिए। इसे खूब अच्छी तरह से पहले गर्म होने दीजिए और इसे ग्रीज कर लीजिए थोड़ा सा तेल से। जब इसे ग्रीज कर लेंगे उसके बाद हम इसमें एक सीक्रेट जो कि मैं आज आपको बता रही हूँ वो आप इस पर तवे पर चारों तरफ लगाएंगे, और वो है ये प्याज का टुकड़ा। जी हाँ, प्याज को मैंने हाफ टुकड़ों में कट कर लिया है और चूँकि हाथ जले नहीं इसलिए मैं हाथ से नहीं लगा रही हूँ, इसे चाकू में इस तरह से फंसा लिया है और इसे अब हम चारों तरफ तवे पर घुमा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से चारों तरफ जब आप तवे पर इसको इस तरह से लगा देंगे तो आपका डोसा जो है वो तले में चिपकेगा नहीं और आसानी से निकल आएगा। इस तरह से हम बैटर को डालेंगे, एक से दो स्पून, जिस तरह का तवा होगा उस अनुपात में आप बैटर को ऐड कर लीजिए। छोटा तवा है तो आप उस पर एक ही चम्मच डालिए और इस तरह से फैलाते हुए हम चारों तरफ इसे अच्छी तरह से फैला लेंगे। अब इसमें ऊपर से हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और स्पैचुला की सहायता से इसे इस तरह से ऊपर की परत इसको चिकना कर लेंगे अच्छी तरह से।
डोसा को हम मीडियम टू लो फ्लेम पे ही सेकेंगे, इसी से डोसे क्रिस्प बनेंगे। तेज आंच पे जब आप इसे सेकेंगे तो वो जल जाएंगे, तो इस बात का आप ख्याल रखें। और ये देखिए, बिना किसी परेशानी के हमारा डोसा यूं ही उखड़ आया है, देख रहे हैं आप। और ये कितना क्रिस्प भी दिख रहा है ना। तो इस तरह से सबके डोसे अब आसानी से बनेंगे। इसके ऊपर अब आप जो आलू का मसाला हमने तैयार करके रखा हुआ है, ये भाजी को इस पे हम लगा देंगे और इसे दोनों साइड से हम मोड़ लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा क्रिस्पी डोसा बनकर के तैयार हो गया है। है ना लाजवाब? तो बहुत ही आसान है इसे बनाना। अब आप डोसा बनाने से बिल्कुल ना घबराएं, आसानी से आपके डोसे निकल आएंगे और इस तरह से हमारे डोसे क्रिस्प भी बनेंगे। और अब एक बार नॉर्मली जैसे डोसे बनते हैं मैं उस तरह से भी बना करके आपको दिखा रही हूँ। ये इस तरह से पानी का छींटा हम तवे पे डालेंगे, जिससे कि थोड़ा सा टेम्परेचर जो है वो तवे का कम हो जाता है और उसके बाद हम बैटर को फैलाते हैं। इस तरह से एक से दो स्पून आप बैटर को डाल करके फैला लीजिए और फिर बाकी के प्रोसेस उसी तरह से होंगे जिस तरह से हमने पिछला डोसा तैयार किया था। तो इस तरह से घुमाते हुए आप इसे अच्छी तरह से फैला लीजिए। इसे सिक जाने के बाद इसमें फिर से आप डोसा के मसाले यानी कि आलू भाजी ऐड कीजिए और अच्छी तरह से धीमी आंच पर क्रिस्प होने तक सेक लीजिए। देखिए, इस तरह से भी हमारे डोसे खूब अच्छे क्रिस्प बन गए, पर नॉर्मल तवे पे इस तरह से बनाना थोड़ा कठिन होता है। तो लीजिए, हमारे डोसे बनकर के तैयार हैं। इन्हें आप सांभर और नारियल की चटनी के साथ परोस लीजिए। नारियल की चटनी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ दोस्तों, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी बनी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो हमारे लाजवाब डोसे बनकर के तैयार हैं। तो इस ट्रिक के साथ आप अपने डोसे तैयार कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके डोसे किस तरह से बन रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है, और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ इसी Kitchen Mein. अपना बहुत ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद।